Welcome to MotoReviews और आज जो हम डिस्कस करेंगे Suzuki GSX-R 125 की LAUNCHING डिटेल, सारी डिटेल और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए इस रिव्यू को जरूर आप एंड तक देखिएगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन इस बाइक की मिल जाए। अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जितने भी आपके क्वेश्चन हैं आप मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज करो, आपको उसका रिप्लाई मिल जाएगा। तो चलिए आज का रिव्यू हम स्टार्ट करते हैं। इस बाइक की जो स्पेसिफिकेशन है, इंजन आपको 124 सीसी का रहेगा। पावर जो है जनरेट करता है बाइक 15 bhp की पावर मिल जाएगी इसमें आपको। टॉर्क इसमें आपको 11.5 न्यूटन मीटर का रहेगा। नंबर ऑफ गियर्स इसमें 6 स्पीड गियर देखने को मिल जाते हैं। सीट हाइट इस बाइक की 785 mm की रहती है। ग्राउंड क्लियरेंस इसमें आपको 155 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाएगी। वेट इस बाइक का 134 केजी का रहता है। फ्यूल टैंक इसमें आपको 11 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाएगा। सस्पेंशन आपको फ्रंट में telescopic coil spring oil damped रहेंगे। रेयर सस्पेंशन में आपको link type coil spring oil damp देखने को मिल जाएगा। टायर का साइज फ्रंट में आपको 90/80 17 इंच का टायर देखने को मिल जाएगा। रेयर टायर का साइज आपको 130/70 17 इंच का टायर मिल जाएगा। इसमें आपको पेटल डिस्क मिलेंगे। फीचर्स क्या कुछ देखने को मिलते हैं इस बाइक में ये भी मैं आपको बताता हूँ। इसमें एलईडी हेडलाइट देखने को मिल जाएगी। डिजिटल मीटर कंसोल रहेगा इसमें। इसमें आपको कीलेस इग्निशन फीचर रहेगा जो कि काफ़ी एडवांस रहेगा। इसमें आपको engine cooling technology liquid cool रहती है और इसमें आपको पेटल डिस्क भी रहेगी कि काफ़ी ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है इस बाइक पे। इंटरनेशनल मार्केट में इस वेरिएंट को 2017 में लॉन्च किया गया था, बट कंपनी अब मन बना रही है इस बाइक को इंडिया में भी लॉन्च करने का, क्योंकि जो जिक्सर सीरीज थी वो काफ़ी हिट रही सुजुकी के 150 सीसी और 250 सीसी में जिक्सर में काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स रहा कस्टमर की तरफ से। तो कंपनी अब फोकस है 125 सीसी के बाइक को भी लेके, क्योंकि जो KTM RC 125 है उसको कोई भी कंपटीशन फिलहाल नहीं मिल रहा और काफ़ी डोमिनेट कर रहा है वो मार्केट में। तो कंपनी इस वेरिएंट पे लॉन्च करना चाहती है। बट मैं आपको ये क्लियर कर देता हूँ, ये एडवांस बाइक रहेगा, ये जिक्सर सीरीज़ में नहीं है, ये आपको GSX-R सीरीज़ में रहेगा। तो ये काफ़ी एडवांस इसमें आपको टेक्नोलॉजी यूज़ की है कंपनी में, काफ़ी अच्छी फीचर्स देने वाला है ये बाइक। ये बाइक काफ़ी लाइट वेट है, 134 केजी का वेट है और ये आपको कंफर्टेबल राइडिंग पोजीशन भी देगा। इसमें आपको कोई भी बैकएक या आपको रिस्ट पेन नहीं होगी। बेटर एवरेज की भी प्रोवाइड करेगा ये कंपनी का जो दावा है। इसकी जो आपको एवरेज है 45 टू 50 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से एवरेज मिल जाएगी। इसमें एज सच आपको कोई भी वाइब्रेशंस नहीं फील होंगे, काफ़ी स्मूथ राइड देने वाला है ये बाइक। और ये बाइक सिटी के लिए बहुत अच्छा है, परफेक्ट राइडिंग के लिए। और इसको आप हाईवे पे भी राइड करेंगे तो आपको काफ़ी कंफर्टेबल रहेगा ये बाइक। इसका कितना प्राइस इंडिया में रहने वाला है ये भी मैं आपको बताता हूँ। इसका प्राइस आपको एक लाख तीस से लेके एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये तक इसका प्राइस रहेगा। अब मुझे काफ़ी कमेंट आएंगे, वो कहेंगे जो जिक्सर 150 है उसका प्राइस बहुत कम है, इसका प्राइस इतना ज़्यादा क्यों है? बट ये मैं आपको पहले भी क्लियर कर चुका हूँ, ये एक एडवांस टेक्नोलॉजी बाइक है। इस बाइक के वेरिएंट 600 सीसी के भी आते हैं, 1000 सीसी के भी आते हैं, ये उन्हीं का वर्जन है। तो इसमें आपको काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी यूज़ किए गए हैं, फीचर्स भी इसमें काफ़ी अच्छे हैं, तो इसका थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा रहने वाला है।
बट आपको K T M R C one twenty five से तो इसका प्राइस कम ही रहेगा। इसके कलर कितने वाले मिलने मिलने वाले हैं ये भी मैं आपको बताता हूँ। इसमें आपको black and red, white and blue colour और इसमें आपको रेसिंग ब्लू जीपी एडिशन रहेगा, जो कि सबसे ज़्यादा पेट कलर है सुजुकी का। ये भी कलर आपको देखने को मिल जाएगा। इसका इंडिया में कब लॉन्च होगा ये भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। इसका लॉन्च आपको 2021 में देखने को मिल जाएगा। 2021 में कंपनी इस बाइक को इंडिया में लॉन्च कर देगी। तो फिलहाल जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन थी मैंने आपसे डिस्कस की। स्टिल आपके कोई डाउट्स या कोई भी क्वेश्चन होते आप मुझे जब भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे आपको उसका रिप्लाई मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आज के रिव्यू को हम इधर ही वाइंड अप करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर एक लाइक करिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।